मिसमें लाइ रह्मान रहीम, असलाम अलेकूम, प्यारे बच्छों, कैसे हैं, उमीद है, खेरियत से होंगे, इंग्लिश की बुक है, केजी की, तो इसमें से हम अब, चेप्टर नमबर 8 से ये शामिल है, यूनिट नमबर 8 से, तो अब हम जो है, जर्ण नॉलिज लेंगे, जो हमने सेलेक्ट किया है, ठीक है, आगे रीडिंग ओली वीडियो में अप्रूट कर चुके, जर्ण नॉलिज के लिए, सबसे पहले हम पेज नमबर 70 सेलेक्ट किया है, इसमें देखिए, शेफ्ट नेम है, ठीक है, स्टार्ट हो रहा है, यहां से सेकिंड टम का जर्ण नॉलि ठीक है, सुर्कल, ट्राइंगल, स्क्यार, रेक्टैंगल, स्क्यार, रेक्टैंगल, कैसे करवाएंगे आप, स्क्यार, रेक्टैंगल, स्क्यार, रेक्टैंगल, स्क्यार, रेक्टैंगल, रेक्टैंगल, स्क्यार, रेक्टैंगल, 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 रेक्ट rectangle, circle, triangle, square, rectangle इस page से आपने ये four name जो है spelling के साथ learn करवाने है केजी का ये page number one है general knowledge का उसके बाद आगे चुलते है page number two general knowledge वैसे ये page number 75 है occupations occupations होते हैं पेशे names आपने याद करवाने है spelling के साथ ठीक है butcher, grocer, dentist, scientist, chef, architect, fisherman, pilot, driver butcher owner, surgeon, dentist, dentist, scientist, chef, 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 आर्गी टेक्ट फिशर्मेन फिशर्मेन पाइला और पाइलेट डर अब एर ड्राइवर कुछ इलफाज जैसे एस एज इसके बाद आई एस टी सी एज ये ब्लेंडिंग से पढ़ा रहे हैं इन्शारा तारा वो वीडियो में अलग से अप्रोड करूंगी ताकि आपको समझा आ जाए ठीक है दांतों का जो डॉक्टर होता है उसे बोलते हैं साइंटेस्ट जो एक्सपेरिमेंट करता है लिबाटरी बगार में शेफ खाना बगाने वाले को कहते हैं आर्कीटेक्ट जो है वो कोई भी बिल्लिंग कोई भी चीज बनाता है फिश आफ में मचलियां पकेटता है जहाज बडाता है ड्राइवर किसी भी चीज़ का ट्रॉक्ट बस बगारा करूंगा पेज नमबर 2 अब है जैनल नालिज पेज नमबर 3 पेज नमबर 3 नर्मली इस पेज का नमबर 82 है हमारे हिसाब से ही पेज नमबर 3 है जैनल नालिज का फॉर्म एनिमल्स डेरी फॉर्म नाम से रहे न आप में वहां पे जो जानवर होते हैं उनके हमने यहां उनके और उनके ब तो 1, 2, 3, 4, 5 5 animals के नेम याद हो जाएंगे और इसी तरह हमें 5 animals के babies के नेम भी याद हो जाएंगे ठीक है और हमें पता चल जाएगा कि उनके babies को क्या कहते हैं तो इसलिए आपने animal का नेम with baby learn करवाना है spelling के साथ ठीक है horse and fall cow and cow hen and chicks goat and kid sheep and lamb हाओ रह साए horse hen and fa ओल फूल का ओवा cow hen and k एद kव हाएं हैं hen and चाई क्वाइफ श्रीक चेक्स ग ओ टा गोट एं न एं इन घ खा एद खिट शाईप शीप एं एंड एंड ला एं लैंड पेज नमबर 83 और जनल नॉलेज 4 पेज Animal Sounds हमने Animals और उनकी साउंड के नेम और उनके स्पेलिंग भी लेट करने है ठीक है Cows Cow जो है नेम है और मू उनकी आवाद है Cows मू Cats Mew Horses ने Dogs Wububu Loins ठीक है रहा रहा है उसकी Cowas Cows Mew Mew Cats Mew Hora S Horses N-E G-Ni Da O-Ga S Dogs B-O-Boo W-U-U L-E-E N-E Loins R-R-Rau यह हैं सफ़ा नंबर चार यानि प्रेज नंबर फॉर और लास्ट वेज है हमारा जनल नॉलेज का सॉरी लास्ट नहीं है के जनल नॉलेज फाइब इसमें वेजिटेबल्स नहीं आप लर्ण करवाएंगे कलीफलार पोटेटोस स्पैरेज परेंजल ओनियंज ओक्रा टरनेप कुकंबर रडिश कैरेट कल ला इकलीफलाँ ओला य टोर कलीफलार पोटां य लगोस स्पैरेंगे श्राइन बद्डेण गए ला जा ए ला ब्रेंजर ओ नाई उना उन्यांस ओक रा उक्रा उक्रा टारा नाई पर तरने पर का अ का मबर कुकमर रा ए डश रड़ इस्ट रड़ इस्ट का ए रा ओर्ड्स उसके बाद है पेज नमबर शिक्स जर्ण नालिश का पेज नमबर शिक्स फ्रूट्स ग्रेवस पीच एपल बनाना मैंगो स्ट्रावेर्डि गर रड़ पर एस ग्रेवस पाई पीच पल ए ए अपल बंए ना ए बनाना मैंगो हो मैंगो साट रड़ एव बड़ ए रड़ इस्ट्रो बेरी वाई हाँ ए के मानों में आएगा उसके बाद है जर्ण नालिश पेज नमबर सेवन मंस अफ दियर मंस ने जैन्री फैबरी मार्च एपरल मैं जून जुलाइ ऑगस्ट सेप्टेंबर ऑक्टूबर नवेंबर डिसेंबर जा ए ना ए रड़ जा ए ना ए रड़ जैन्री यहां वाई ए के मानों में आएगा फ़ ए बा ए रड़ फैबरी मा ए रड़ मार्च एपर एल एपरिल माई मैं जुन जुलाइ जुलाइ ऑगस्ट सेप्टेंबर ऑक्टूबर ना वा ए माबार नौएंबर ड़ ए साइशा इसमबर जैन्री फैबरड़ी मार्च एपरिल माइ जुन जुलाइ ऑगस्ट सेप्टेंबर ऑक्टूबर नौएंबर एंड डिसेंबर पेज नौबर सेवन लास्ट पेज पेज नमबर एट जनल नालिज पेज नमबर एट यह लास्ट है ठीक है विदर सेंबल्स है यह चीजें दिखाके हम बच्छों से पुछ देह कि कौन सा मोसम है ठीक है तो अगर हम क्लाउड देखते हैं और रेन है किसी ने अम रहला उठाया हुआ है तो क वाज से उड रही है इसकी हर जो ब्रांच है और हार लीव और फ्लार कोई भी चीज़ है तो ये विंड है यानि तेस हवा है विंडी डे उसके बाद आप देखिए सूरच चमक रहा है पूरी तरह तो क्या है सनी या हाट डे दोनों में से कोई एक आप कहेंगे सनी डे भी कह स उसके बाद जब दोनों चीज़ें होती है देखिए बादल भी है यानी क्लावट and sun और आप इकठे हैं तो यह कौन सा डे आ है 29 दूब नॉári तरह दूप निकलती है और पूरी तरह पूरी तरह चाहता है इसे बोलते हैं क्लावड़ी डे और इस किसमा साइम यानower तरह, मौसम या आस्मान जो काला नजर आ रहा है, सुर्ख नजर आ रहा है, कुछ समझ नहीं आरी कि क्या हो रहा है, तो थंडर, यानि बारिश भी, आंदी भी, तोनों चीज़ें मिल के क्या कहलाती है, तूफान, जिसे इंग्लिश में बुलते हैं थंडर, उसके बाद है आसमान पर बिजरी चमक रही है बादल काले नजर आ रहे हैं जो आपको और बिजरी चमक रही है तो क्या है यह लाइटनी यानी बिजरी का चमकना तो यह मौसम है उसमें आप देखिए रा ए ना ए rainy da a day rainy day ma ina day windy va ina da e windy da a day windy day sir na a sunny hao ta hot da a day hot day cla o d cloudy da e d cloudy day to a na da l thunder la e lightning lightning rainy day windy day sunny hot day cloudy day thunder lightning learn कीजेगा सारे pages इसलिए दे दिए हैं कि आपको अंदाज़ा हो सके कि जाना नालिज में second term में eight pages हैं आप चाहें तो हमसे ज्यादा भी learn करवा सकते हैं आप कहते होते हैं कि हमें books दे दें हमने बच्चों को घर में पढ़ाना है तो आप वीडियो के थुरू आप पार बार चाहें हम अभी वहां तक पहुंचें या ना पहुंचें सारे हम तो एक routine के तहर पहुंचेंगे ना तो आप चाहें तो अपने बच्चे को वीडियो के थुरू ज्यादा भी learn करवा सकते हैं उसकी ability को polish करने के लिए ठीक है best of luck अलाह अफेज